उत्तराधिकार की लड़ाई में औरंगजेब ने अपने तीनों भाइयों को किस तरह से रास्ते से हटाया ये तो सब जानते ही हैं, लेकिन अपने भतीजों का उसने क्या हश्र किया ये कम लोगों को ही पता है। आज बात करते हैं दारा शिकोह के बेटे सुलेमान शिकोह की। दारा का सर काटकर औरंगजेब ने दिल्ली की सड़कों पर घुमाया था, लेकिन दारा का बेटा सुलेमान तो उससे भी ज्यादा बदनसीब निकला और गुमनाम मौत मारा गया। आइए जानते हैं सुलेमान शिकोह के बारे में। धरमट की लड़ाई में दारा को कैद कर लिए जाने के बाद सुलेमान शिकोह वहां से भाग निकला और कश्मीर के राजा पृथ्वी सिंह की शरण में जा पहुंचा। औरंगजेब हर कीमत पर सुलेमान शिकोह को पकड़ना चाहता था, इसलिए उसने पृथ्वी सिंह को खबर भेजी कि वो सुलेमान को उन्हें सौंप दे, लेकिन पृथ्वी सिंह औरंगजेब का हुक्म मानने से इनकार कर देता है। लेकिन राजा के बेटे ने धन के लालच में सुलेमान को औरंगजेब के सैनिकों को सौंप दिया। सुलेमान को गिरफ्तार कर दिल्ली लाया गया। सुलेमान को जब औरंगजेब के सामने पेश किया गया तो वो बुरी तरह से रो रहा था। उसने गिड़गिड़ाते हुए बादशाह से जान की अमानत मांगी, लेकिन औरंगजेब जानता था सुलेमान आगे चलकर खतरा बन सकता है। साथ ही उसे लोगों को ये भी दिखाना था कि वो अपने भतीजे के साथ नरम व्यवहार कर रहा है, इसलिए उसने सुलेमान की जान बख्शते हुए उसे ग्वालियर के किले में कैद करने का हुक्म दिया। सुलेमान को एक महीने तक कैद में रखने के बाद औरंगजेब ने उसे जहर देकर मारने का फरमान दिया। जेलर ने जब जहर का प्याला सुलेमान को पीने को दिया तो उसने जेलर पर हमला कर दिया, जिसके बाद जेलर ने अपने साथियों के साथ मिलकर उसकी इतनी पिटाई की कि उसकी मौत हो गई। इस तरह औरंगजेब के सिंहासन का एक और कांटा निकल गया।